किसान साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है अमेजिंग किसान के यूट्यूब चैनल में। आप सब जो अमरूद की बागवानी करने वाले किसान हैं, उन्होंने जो सर्दियों की फसल लेना चाहते हैं अपने पौधों में ताव देने का काम शुरू कर दिया होगा। किसान साथियों, मैंने बहुत सारी वीडियो बनाई है फसल प्रबंधन पर और बहार प्रबंधन पर, लेकिन फिर भी मुझसे कुछ अटपटे सवाल लोग करते रहते हैं। जो आपने सर्दी की फसल लेने वाले किसान भाई हैं, उन्होंने फरवरी में अपने पौधों का पानी बंद कर दिया होगा, लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि आपके पौधे दो वर्ष से बड़े होने चाहिए। दो वर्ष से छोटे पौधों में आप ताव न दें, पौधे मर सकते हैं क्योंकि वो ताव को सहन नहीं कर सकते। अब हम ये बात करेंगे पहले कि ताव होता क्या है। जो ताव होता है वो पौधे की उम्र के हिसाब से हम यहाँ पर एक से डेढ़ फीट जगह छोड़कर और जहाँ तक उसकी कैनोपी होती है यानी शाखाएं फैली हुई होती हैं, वहाँ तक हम छः से आठ इंच गहरी गुड़ाई कर देते हैं। इस गुड़ाई से जो पौधे की द्वितीयक जड़ें होती हैं, जो भोजन वाली जड़ें हैं, वो कट जाती हैं और पौधा डोरमेंट की सिचुएशन में पहुंच जाता है, यानी सुसुप्तावस्था में पहुंच जाता है। उसे पता चल जाता है कि अब मेरे को कोई प्रोडक्शन नहीं देना है। आप देखेंगे कि आपकी पत्तियों में जो टहनियाँ हैं उनमें नए कल्ले भी आ रहे होंगे। ये कल्ले आने का कारण ये होता है कि आपकी ज़मीन में नमी होगी या आपने पानी दिया होगा। अब इस ताव के बाद आप, जैसा हमने पिछले वर्ष किया था, मई के पहले सप्ताह में आप कटिंग कर देते हैं और फिर पानी छोड़ देते हैं, यानी ताव को ख़त्म कर देते हैं। और पौधे की जितनी एनर्जी होती है वो नए कल्लों के रूप में फूटती है और उस पर फल आते हैं। किसान साथियों, इस बार मैंने एक नया प्रयोग करने का निश्चय किया है। जो मेरे साथी लोग हैं उनसे काफ़ी डिस्कशन के बाद हम इस नतीजे पर पहुँचे कि हमें ये प्रयोग भी करना चाहिए। जो ये मेरे बड़े पौधे हैं ये जून में तीन साल के हो जाएंगे। मैं क्या करूँगा, अभी तक मैंने फरवरी से अब तक माह में एक बार इनमें ड्रिप से हल्का हल्का पानी दिया है। क्योंकि एक लाइन में मेरे छोटे पौधे हैं उनमें मैं रेगुलर पानी देता हूँ, तो इनमें मैंने एक माह में केवल एक बार पानी दिया, हल्का हल्का। अब पहली अप्रैल आने वाली है, आज 21 मार्च हो गई है, तो मैं यहाँ पर इसकी कैनोपी के नीचे खोरा लगाऊंगा। खोरा लगाने के बाद मैं इसमें ये कटिंग कर दूंगा। जो कटिंग है यहाँ से करूंगा।
कटिंग इस बात पर निर्भर करती है कि आपके पौधे कितनी सघनता से लगाए गए हैं। अगर वो 20 बाई 20 पर हैं तो आपको बहुत थोड़ा सा ऊपर से कटिंग करनी है। अगर 15 बाई 15 पे हैं तो आप एक फीट भी छोड़ सकते हैं। अगर आपके 12 बाई 12 पे हैं तो आप 6 इंच छोड़ सकते हैं और अगर 10 बाई 10 पे हैं तो आपको मुश्किल से 2-3 इंच पर ये कटिंग करनी चाहिए। कटिंग करने का उद्देश्य केवल आपको अपनी कैनोपी का जो एरिया है उसे मैनेज करना होता है। अगर कटिंग नहीं करेंगे तो जो सघनता से पौधे लगाए हुए हैं वो आपस में मिल जाएंगे और कुछ साल बाद वो फल नहीं देंगे। ये मैं अगली वीडियो में सब चीज़ें बताऊंगा। मैंने एक वीडियो बनाई थी बहार प्रबंधन पर, जिसे Crop regulation कहते हैं। उसमें क्या होता है कि अमरूद की एक विशेषता है कि अगर हम बरसात की फसल नहीं लेना चाहते तो इस फसल का 80 प्रतिशत तक भाग आपकी सर्दी की फसल में जुड़ जाता है। उसके लिए हम ये आजकल बरसात की फसल नहीं लेते हैं, पौधों में ताव लगाते हैं। ताव लगाकर पौधे को कह देते हैं कि आपकी सुसुप्तावस्था सोने का समय हो गया है, हम आपसे अभी फल नहीं ले रहे हैं। और उसके बाद जब वो सारी अपनी जितनी एनर्जी उसकी टहनियों में होती है उसी पर जिंदा रहता है और हम कटिंग कर देते हैं। द्वितीयक जड़ें जो थी आपने वो खोद डाली, वहाँ से कोई भोजन नहीं मिलेगा, कोई नमी नहीं मिलेगी। तो हम मई के महीने में जाकर उसमें पानी छोड़ते हैं। जब मैं पहली अप्रैल को इसमें खोरा लगाऊंगा और कटिंग करूंगा, उसके बाद एक माह तक पूरा ये ताव आएगा इसमें। उसके बाद मैं पहली मई को इसमें खाद लगाकर और पानी छोड़ दूंगा। पिछले वर्ष हमने खाद जून में पहली बारिश होने के बाद लगाया था। अब की बार हम और दूर लगाएंगे, यहाँ पर बिल्कुल कैनोपी के पास लगाएंगे खाद और पौधे के दो और लगाएंगे खाद और उस टाइम पानी छोड़ देंगे। आपको एक बात का ध्यान रखना है कि उस समय गर्मी बहुत होती है। अगर आपके पास पानी प्रचुर मात्रा में उपलब्ध है, यानी अच्छी तरह उपलब्ध है, कोई कमी नहीं है, तभी आप खाद लगाएं। अगर पानी की कमी है तो पहली बारिश होने के बाद आप खाद लगाएं, उस समय न लगाएं, क्योंकि गर्मी से पौधे की जड़ों को या पौधे को नुकसान भी हो सकता है। जैसे ही आप खाद लगाएंगे, ताव ख़त्म होते टाइम उसमें खाद लगाकर पानी देंगे तो पानी कम से कम 15 से 20 दिन आपको चलाना, उसमें नमी बनाकर रखनी है। खाद की गर्मी होगी, नई जड़ें निकलेंगी तो वो कहीं जल न जाए, उनको नुकसान न हो जाए, तो आप इस बात का ध्यान रखेंगे। किसान साथियों, मैंने देखा है कि कुछ भाई मुझे लिखते रहते हैं कि जी मैं तो बरसात की फसल भी लूँगा और सर्दियों की फसल लूँगा। उनका ये सोचना है कि इस प्रकार मैं दुगनी फसल आ जाएगी।
किसान भाइयों, ऐसा नहीं है। अगर आप बरसात की फसल लेते हैं तो मान लीजिए टोटल फसल आपके पास एक क्विंटल आती है तो उसमें से केवल 40 से 50 प्रतिशत ही आपको बरसात की फसल मिलेगी। उसके बाद अगर आप सर्दियों की लेंगे तो वो 30 से 40 परसेंट या 35 परसेंट तक मिलेगी। और अगर आप तीसरी फसल भी लेते हैं तो वो 10 से 15 परसेंट मिलती है। लेकिन अमरूद की एक विशेषता है कि अगर आप बरसात की फसल न लें, उसको रोक दें, तो उसका 80 प्रतिशत तक हिस्सा आपकी सर्दियों की फसल में जुड़ जाता है। सर्दियों में भाव अच्छे मिलते हैं, बीमारी कम आती है, अमरूद स्वादिष्ट होता है। बरसात में अमरूद का स्वाद भी नहीं होता, भाव कम मिलता है, फल मक्खी का होता है, इसलिए एक फसल लेना आपके लिए ज़्यादा उचित रहता है। जो आगरा से आगे का एरिया है, जहाँ से मध्य प्रदेश शुरू हो जाता है, वहाँ पर सर्दी नहीं पड़ती, तो वहाँ पर लोग जो फरवरी मार्च में फसल आती है, जिसे हस्त बहार कहते हैं, जिसके फूल अक्टूबर नवंबर में आते हैं, उसे भी ले सकते हैं। लेकिन हमारे यहाँ सर्दी इतनी पड़ती है कि 15 नवंबर को अगर अमरूद आपका नींबू के आकार का हुआ तो 15 फरवरी तक वो उसी आकार में रहेगा, क्योंकि फ्रोस्टिंग भी होती है, पाला भी पड़ता है और ठंड बहुत ज़्यादा पड़ती है। किसान साथियों, आपको ये निश्चय करना है, देखना है कि कहीं दोनों फसल लेने से मेरा दुगना काम तो नहीं हो रहा और मेरी लागत तो ज़्यादा नहीं हो रही, फसल आपको उतनी ही मिलनी है। आशा है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगली वीडियो में मैं बताऊंगा कि आपको कटिंग करते टाइम किस बातों का ध्यान रखना है। जिनके पौधे बहुत दूरी पे हैं उन्हें कहाँ से कटिंग करनी है, जिनके पौधे कम दूरी पर हैं उन्हें कितनी और कहाँ से कटिंग करनी है। हम मिलेंगे कटिंग की वीडियो के साथ। इसी के साथ मैं विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।